स्वागत है आपका Buxar Khabar के समाचार बुलेटिन में। न्यूज बुलेटिन के मुख्य स्पॉन्सर हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता यमुना चौक बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। जिलाधिकारी के धुआंधार बल्लेबाजी से जिले में मचा हड़कंप। कोरानसराय थाने में नष्ट की गई लाखों रुपए मूल्य की जब्त शराब। यात्री कल्याण समिति के सदस्यों ने डुमरांव स्टेशन पर दिया धरना। ईद को लेकर शांति समिति की बुलाई गई बैठक, डीएम ने की लोगों की प्रशंसा। प्रतिभावान छात्रों को कुल्हरिया गांव में किया गया सम्मानित, हुई प्रशंसा। अतिक्रमण हटाने गए प्रशासन को ददुरा गांव में झेलना पड़ा विरोध। नगर परिषद में उठा भ्रष्टाचार का मुद्दा इन दिनों चर्चा में। हथियार जब्त मामले में एक और आरोपी की गिरफ्तारी। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल ने पदभार ग्रहण करने के बाद लगातार जिले के हर क्षेत्र का दौरा करना शुरू किया है। बीते दिन वे ब्रह्मपुर पहुंच गए। इस दौरान उन्होंने वहां की नज़ारत में कई कमियां पाई। निरीक्षण के क्रम में ब्रह्मपुर ब्रह्मेश्वर नाथ मंदिर के समीप पर्यटन की राशि से हो रहे निर्माण कार्य का भी उन्होंने जायजा लिया। इस दौरान ब्रह्मपुर के सीओ, बीडीओ के अलावे डुमरांव अनुमंडल के अनुमंडल पदाधिकारी कुमार पंकज भी उनके साथ रहे। कुल मिलाकर हम कहें तो जिलाधिकारी के निरीक्षणों का दौर जारी है और इस वजह से इन दिनों महकमे के पदाधिकारियों में खलबली मची है, क्योंकि वे नए नए हैं, उनके तेवर भी सख्त हैं और किसी मातहत से उनकी कोई खास आम दरफ नहीं है। इस वजह से गाज किस पर गिरेगी यह कोई नहीं जानता। हालांकि वे बहुत संभल कर चल रहे हैं और लोगों को आवश्यक निर्देश भी दे रहे हैं। बीते दिन एक राशि मध्य विद्यालय में भी पहुंचे और वहां की गड़बड़ी देखकर काफ़ी नाराज हुए। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, सोमवार को कोरानसराय थाना परिसर में उत्पाद विभाग और जिला पुलिस के पदाधिकारियों ने उत्पाद अधिनियम के तहत विभिन्न थानों में दर्ज शराब को विनष्ट कराया। इसके लिए जिलाधिकारी बतौर दंडाधिकारी वहां मौजूद थे। न्यायालय के आदेश पर की गई इस कार्रवाई में कई थानों में जब्त शराब को एक जगह एकत्र करके विनष्ट किया गया। प्रशासनिक पदाधिकारियों की देखरेख में यह कार्रवाई हुई। न्यायालय ने इसके लिए आदेश दे रखा था। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, यात्री कल्याण समिति के सदस्यों ने बीते दिन डुमरांव स्टेशन पर धरना दिया। डुमरांव स्टेशन पर यात्री सुविधाओं, कई प्रमुख ट्रेनों के ठहराव को लेकर के यह धरना दिया गया, जिसमें जिले के सदर विधायक के अलावा कई राजनीतिक प्रमुख राजनीतिक कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। सूचना के अनुसार मुन्ना यादव ने इस कार्यक्रम की अध्यक्षता की, अखिलेश केसरी ने इसका संचालन किया। वैसे केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने पिछले दिनों बताया था, बक्सर के अलावा रघुनाथपुर, डुमरांव और चौसा स्टेशन का भी जीर्णोद्धार किया जाना है।
सबसे पहले तो आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद कि रेल यात्री कल्याण समिति के आवाजों को बुलंद करने का काम आप लोग भी कदम से कदम मिलाकर कर रहे हैं। रेल यात्री कल्याण समिति ये डुमरांव शाखा द्वारा डुमरांव स्टेशन की समस्याओं के समाधान के लिए, मूलभूत सुविधाओं की बहाली के लिए, गाड़ियों के ठहराव के लिए एक दिवसीय का धर, एक दिवसीय धरना का आयोजन किया है, जिसके समर्थन में हम सेंट्रल कमेटी के साथ साथ बक्सर से लेकर के बिहटा तक के शाखा के पदाधिकारी यहाँ पर आए।
बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल बीते दिन डुमरांव अनुमंडल मुख्यालय भी पहुंचे। उनकी मौजूदगी में शांति समिति की बैठक बुलाई गई। 22 तारीख को ईद मनाई जानी है, साथ ही साथ परशुराम जयंती भी है। इस दौरान जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल, डुमरांव के एसडीपी, एसडीओ कुमार पंकज आदि मौजूद थे। डीएम ने वहां के लोगों की राय सुनी और उनकी बातों की प्रशंसा की।
आप लोगों की बातें सुन के मैं काफ़ी आश्वस्त हुआ और प्रसन्नता भी हुई जिस प्रकार से सौहार्द के माहौल में और आपसी समन्वय का जो सोच, जो अप्रोच मुझे देखने को मिली, जो आपने बोला कि कोई पुलिस फोर्स या किसी फोर्स की कोई आवश्यकता ही नहीं है, वो भले से मत दीजिए। ऐसे शब्द ही एक प्रशासनिक अधिकारी जब सुनते हैं तो अच्छा लगता है। जिस माहौल में जिस तरीके से आप लोगों की सोच है तो विकास के कार्यों को भी और आगे ले जाने का हम लोगों को मोटिवेशन इस तरह के माहौल में मिलता है। किसी भी प्रशासनिक तंत्र के लिए विधि व्यवस्था का संधारण करना आप सब लोग भी अवगत हैं कि सबसे प्राथमिक हम लोगों का उद्देश्य रहता है, अप्रोच यही रहती है कि कुछ भी हो विधि व्यवस्था हर हाल में संधारित।
बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, बक्सर प्रखंड के कुल्हड़िया गांव में बीते दिन सोमवार को प्रतिभावान छात्र छात्राओं को सम्मानित किया गया। समाजसेवी गोविंद यादव के नेतृत्व में यह कार्यक्रम आयोजित था, जिसमें राजेश यादव एवं अन्य लोग मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे। इस दौरान जिन छात्रों ने मैट्रिक तथा इंटर की परीक्षा में सर्वोच्च अंक ला करके अपने परिवार, गांव और परिजनों का नाम रोशन किया गया है किया है। उन्हें विशेष रूप से सम्मानित किया गया। उन छात्रों ने अपने विचार भी लोगों के समक्ष रखे जिससे अन्य छात्रों को प्रेरणा मिले। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, राजपुर थाना क्षेत्र के ददुरा गांव में बीते दिन सोमवार को अंचल पदाधिकारी राजपुर सोहन राम अतिक्रमण हटाने पहुंचे थे। लोक शिकायत में हुई सुनवाई के बाद इस गांव के रहने वाले एक व्यक्ति ने अपनी ज़मीन पर अतिक्रमण करने की बात कही थी। हालांकि जब सीओ वहां पहुंचे तो जिन लोगों ने अतिक्रमण किया था उन उन लोगों ने उन्हें घेर लिया और यह बताया, हमें जिला प्रशासन के तरफ से बासगीत पर्चा मिला है। हालांकि पूर्व में भी उन्हें सुनवाई के लिए बुलाया गया था और उनके पर्चे को गलत बताया गया था, लेकिन जब प्रशासन की टीम अतिक्रमण हटाने पहुंची तो सीओ को भारी विरोध का सामना करना पड़ा। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, नगर परिषद की उपाध्यक्ष इसरत बानो एवं सामाजिक कार्यकर्ता रामजी सिंह ने डीएम को एक ज्ञापन देकर के यह बताया है, शहर में सफाई के नाम पर लूट हो रही है। पहले जिस एजेंसी को गंगा स्वच्छता के नाम पर 12 लाख रुपए का भुगतान किया जा रहा था उसको रद्द कर दिया गया है, बावजूद इसके काम उससे लिया जा रहा है। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है, जिले की पुलिस ने रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर बताया, मुंगेर से हथियारों की तस्करी की जा रही है। अपने जिले में बेचने के लिए लाए गए छह पिस्टल पुलिस ने बरामद किए थे। इस मामले में एसपी मनीष कुमार ने बताया कि दीपू राम ग्राम नेनुआ थाना डुमराव, दिनेश यादव ग्राम दलसागर थाना औद्योगिक एवं चंदन उर्फ आशीष उर्फ सोफिया ग्राम प्रधानपुर थाना सरसा जिला बलिया को इस आरोप में गिरफ्तार किया गया है। लेकिन ताज़ा जानकारी के अनुसार इस मामले में एक और व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है जिनका नाम विष्णु शाह है। सूचना के अनुसार डुमरांव के हरिजी हाता के रहने वाले विष्णु शाह के यहाँ से ही यह असलहे बरामद किए गए थे, जिन्हें तस्करों ने उनके घर में रख छोड़ा था। चलते चलते आपको बता दें, प्रत्येक रविवार को Buxar Khabar दिव्य दर्शन नाम से एक साप्ताहिक कॉलम प्रस्तुत करता है। आप इस एपिसोड में देश के विभिन्न मंदिरों का दर्शन लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज के बुलेटिन में इतना ही। आप देख रहे हैं Buxar Khabar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।